नमस्कार दोस्तों, Test Kitab में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ सन्नी यादव। तो आइए आज हम भारतीय संविधान में अपने एक नए टॉपिक की शुरुआत करते हैं जिसका नाम है महान्यायवादी, या बोल देते हो जिसे अटॉर्नी जनरल। देखिए, इससे पहले हमने राष्ट्र राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति पढ़ लिया था। अब हम महान्यायवादी पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम मंत्रिपरिषद यानी कि प्रधानमंत्री को करेंगे। तो पहले आज महान्यायवादी को देखते हैं। तो जो महान्यायवादी है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर यानी सेवेंटी सिक्स में महान्यायवादी के विषय में दिया गया है। तो देखते हैं कि महान्यायवादी आखिर है क्या चीज़, उसका कार्य क्या है। तो अनुच्छेद छिहत्तर भारत के महान्यायवादी के पद का वर्णन, यानी इसमें जो महान्यायवादी है उसके पद के विषय में बताया गया है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा। उसी के साथ अनुच्छेद छिहत्तर का एक है, छिहत्तर एक, इसमें एक लिखा हुआ है कि भारत के राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है। यानी कि जो महान्यायवादी की नियुक्ति की जाएगी वो की जाएगी राष्ट्रपति के द्वारा। यानी महान्यायवादी को नियुक्त करने का कार्य कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। परंतु याद रखेंगे किसकी सलाह पर? मंत्री परिषद की सलाह पर करेगा। यानी अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है, आंसर होगा राष्ट्रपति। लेकिन अगर कभी पूछ ले किसकी सलाह पर करता है राष्ट्रपति, मंत्री परिषद की सलाह पर करता है। उसी के साथ अगर महान्यायवादी की योग्यता के संबंध में हम बात करें तो योग्यता है इसकी, महान्यायवादी ऐसे व्यक्ति को नियुक्त किया जाएगा जो सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की योग्यता रखता हो। देखिए, यानी महान्यायवादी के पद पर उसी व्यक्ति को अपॉइंट करा जाएगा जो सुप्रीम कोर्ट में जज यानी कि जज बनने की जो योग्यता रखता हो। अब सुप्रीम कोर्ट में जज बनने की योग्यता क्या है, तो इसके लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट का। जब हम सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 124 से लेकर 147 तक पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जज बनने की योग्यता क्या है, तो उसी समय बताएंगे कि योग्यता क्या है। उसके बाद बात करें कार्यकाल की, तो कार्यकाल यानी टर्म की अगर बात करें तो यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, इसका कोई भी कार्यकाल निश्चित नहीं है। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, प्रसाद पर्यंत का मतलब है राष्ट्रपति की इच्छा, और हमेशा याद रखेंगे राष्ट्रपति की इच्छा से यहाँ पर मतलब है मंत्री परिषद की इच्छा। ये बात आप याद रखेंगे, यानी कि जब तक मंत्री परिषद चाहेगी, लेकिन कहने के लिए हम यही कहा जाएगा राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी इसका कोई भी कार्यकाल निश्चित नहीं है। दो साल, चार साल, दस साल, बीस साल, वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक है। उसके बाद बात करें कार्य की, तो कार्य है वह भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है जो विधिक मामलों में भारत सरकार को सलाह देता है। यह भारत में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार रखता है। देखिए, अगर भारत सरकार को कानून से जुड़ी कोई भी जानकारी लेनी है, कोई सलाह लेनी है, कोई एडवाइस लेनी है, तो एडवाइस देने का कार्य कौन करेगा? तो एडवाइस देने का कार्य करेगा महान्यायवादी। ये बात याद रखेंगे, महान्यायवादी एडवाइस देगा। उसके बाद नेक्स्ट बिंदु है, भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार रखता है। देखिए बात को समझिए, सरकार को कोई सलाह लेनी है, किससे लेगी? महान्यायवादी पे। मान लीजिए आपने भारत सरकार पर कोई मुकदमा दर्ज कराया, तो जो कोई मुकदमा दर्ज कराया तो भारत सरकार की तरफ से जो मुकदमे की पैरवी यानी सुनवाई जो करने का जो कार्य करेगा वो कौन करेगा? महान्यायवादी करेगा। बहुत सारे ऐसे मुकदमे होते हैं जो भारत सरकार पर, जैसे आपको पता होगा कानून आया था सी ए, सी ए जो कानून लाया गया था, तो कुछ लोग जो है उस कानून को लेके कहाँ चले गए? कोर्ट में लेकर चले गए कि जो कानून जो है हमारे मौलिक अधिकारों का हनन करता है। वो कानून बनाया किसने? संसद यानी सरकार ने बनाया। तो मुकदमा किसके खिलाफ गया? सरकार के खिलाफ गया। अब वहाँ पे कोर्ट में प्रधानमंत्री नहीं जाएगा या कोई मंत्री नहीं जाएगा, सरकार की तरफ से जो वहाँ पे कोर्ट में जाएगा, जाने कार्य जो करेगा वो कौन करेगा? वो महान्यायवादी करेगा। तो अगर भारत सरकार के खिलाफ किसी भी न्यायालय में मुकदमा दर्ज होता है, मुकदमा चलता है, तो महान्यायवादी वहाँ पर उस कोर्ट में भारत सरकार की ओर से पैरवी कर सकता है। ये बात आप याद रखेंगे। अब अगला बिंदु देखते हैं। अगला बिंदु है हमारा अनुच्छेद अठासी एस से जुड़ा हुआ, महान्यायवादी से जुड़ा हुआ ही। इसमें लिखा महान्यायवादी न तो संसद का, महान्यायवादी न तो संसद, महान्यायवादी न तो संसद, यहाँ पे है महान्यायवादी न तो संसद का सदस्य, यहाँ पर सदस्य शब्द छूटा। महान्यायवादी न तो संसद का सदस्य होता है और न ही मंत्रिपरिषद का सदस्य होता है, लेकिन फिर भी वह संसद के किसी भी सदन में जाकर अपनी बात रख सकता है, परंतु मत नहीं डाल सकता। तो याद रखिए आपसे, देखिए महान्यायवादी न तो एमपी है न ये मंत्रिपरिषद का सदस्य है, लेकिन फिर भी अगर ये चाहे तो संसदीय किसी भी सदन में जाकर बैठ सकता है, तो लोकसभा में भी राज्यसभा में। अगर से कोई अपनी बात रखनी है, सरकार की तरफ से कोई बात कहनी है सदन में, तो बात कह सकता है, परंतु मत नहीं डाल सकता। जब आप अगर किसी बिल पर मत वोटिंग हो रही है तो वोटिंग नहीं डाल सकता। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछेगा वह कौन सा व्यक्ति है जो संसद का सदस्य न होते हुए भी संसद की कार्रवाई में भाग ले सकता है, तो आप याद रखेंगे हमेशा वो कौन होगा? महान्यायवादी होगा। उसके बाद बात करें तो प्रथम जो महान्यायवादी थे वो कौन थे? एम सी सीतलवाड़, जो कि 1950 से लेकर उन्नीस तक रहे। उसके बाद वर्तमान महान्यायवादी की बात करें तो के के वेणुगोपाल है, और ये कौन से नंबर के हैं? तो ये पंद्रहवें नंबर के हैं। इसी के साथ हमारा जो महान्यायवादी था, महान्यायवादी होगा हमारा कंप्लीट। इसके संबंध में बस आपको इतनी बातें याद रखनी थी। उसके बाद एक छोटा सा और है, इसमें है सोलिसिटर जनरल। सोलिसिटर जनरल ये ये महान्यायवादी की सहायता के लिए नियुक्त किए जाते हैं। देखिए महान्यायवादी कितने होंगे? केवल एक व्यक्ति होगा महान्यायवादी, पूरे देश में महान्यायवादी एक होगा। तो अब सरकार पर बहुत सारे मुकदमे चलते रहते हैं भारत सरकार पर, तो अब एक व्यक्ति है उस पर जो कार्यभार है वो ज़्यादा हो गया था, तो उसकी सहायता के लिए एक नया पद बनाया गया। उस पद का नाम क्या रखा गया? सोलिसिटर जनरल। यानी महान्यायवादी को क्या कहते थे हम? एडवोकेट जनरल, इसे कहा जाएगा सोलिसिटर जनरल। और ये किसकी सहायता करेगा? महान्यायवादी। सोलिसिटर जनरल के पद का उल्लेख संविधान में नहीं है, यानी संविधान में नहीं था यह पद, बाद में बनाया गया।
इनकी संख्या निर्धारित नहीं है। जैसे महान्यायवादी की संख्या निर्धारित है, कितने होंगे महान्यायवादी? एक होगा केवल। तो सोलिसिटर जनरल की कोई संख्या निर्धारित नहीं है, सरकार अपनी सुविधा के अनुसार रख सकती है, चार भी पाँच भी जितने भी। तो आपके लिए केवल इतनी ही चीज़ें महत्वपूर्ण थी हमारी महान्यायवादी और सोलिसिटर जनरल से जुड़ी हुई। तो आज के लिए इतना ही। कल हम जो है अपना नया टॉपिक यानी प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद, जो कि अनुच्छेद चौहत्तर, पिछहत्तर और सतहत्तर, अठहत्तर में है, उसे करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो आप चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो अभी पढ़ाया उसकी जो पीडीएफ प्राप्त करनी है आपको, तो टेलीग्राम पर चैनल है Test Kitab के नाम से, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सारी पीडीएफ प्राप्त होगी। धन्यवाद।